नमस्कार, जय श्री कृष्ण मित्रों, मैं हूं karishma peswani। मेरे कहानियों के चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की कहानी का विषय है कि भगवान से क्या मांगे। सबसे पहले तो हमें भगवान से कुछ मांगना ही नहीं चाहिए, क्योंकि वो तो प्रभु अंतर्यामी है, उनसे बेहतर कौन जान सकता है कि हमें क्या चाहिए। लेकिन अगर मांगना ही है तो क्यों ना भगवान की कृपा मांगी जाए। तो ये कहानी भगवान की कृपा की ही कहानी है। सबसे बड़ी बात है कि भगवान से भगवान को ही क्यों नहीं मांग ले, क्योंकि जब भगवान ही हमारे हो जाएंगे तो शेष क्या रहेगा। सोचिए जरा, उनका प्रेम, उनकी कृपा निरंतर हम पर बरसती रहे, और क्या चाहिए हमें। सच बात यह है कि हमें मांगना ही नहीं आता है, क्योंकि भगवान से यदि हम कुछ मांगते हैं तो मित्रों घाटे का सौदा ही करते हैं। मान लो आपने भगवान से एक लाख रुपए मांगे और भगवान हमें एक करोड़ रुपए देना चाह रहे हो, तो सोचिए इसमें घाटा किसका है। इसीलिए अव्वल तो हमें मांगना ही नहीं चाहिए, क्योंकि इससे तो घाटे का सौदा हो गया। आप थोड़ा सुदा-, सुदामा जी को देखिए, उनके जीवन का दर्शन कीजिए, आप समझ जाएंगे। यहाँ पर मैं आपको एक छोटी सी कहानी और बताती हूँ। एक बार एक राजा था, वो घूमने के लिए नगर में निकला और रास्ते में उसके कुर्ते का बटन टूट गया। उसने सैनिकों से कहा कि तुम लोग जाओ और जल्दी से कोई दर्जी लेके आओ, वरना मैं कैसे नगर भ्रमण के लिए जाऊंगा। सैनिक गए और उनको पास में एक दर्जी ले आए उसके पास, और दर्जी ने राजा के कुर्ते का बटन लगा दिया। अब राजा जी पूछने लगे, दर्जी जी कितने पैसे हुए? उसने सोचा कि मेरा तो केवल धागा लगा है, कुर्ता भी राजा का, बटन भी मांगा का, अब मांगू तो क्या मांगू राजा से। सोचने लगा दर्जी। फिर कुछ सोचते हुए उसने कहा, महाराज मुझे इसका दाम नहीं चाहिए। राजा फिर कहने लगे, नहीं कुछ तो आपको लेना ही चाहिए, बताओ कितना दाम हुआ। अब दर्जी सोचता है कि अगर मैं राजा से एक रुपया मांग लूं तो ठीक है, इनके लिए तो कोई बड़ी बात नहीं है। फिर वे सोचता है कि नहीं नहीं, अगर मैंने राजा से एक रुपया लिया तो राजा को लगेगा कि मैं सबसे एक रुपया लेता हूँ, और उस जमाने में तो एक रुपये की बहुत वैल्यू थी। तो उसने कुछ सोचते हुए कहा कि राजा आप जो भी अपनी इच्छा से मुझे देना चाहें वो दे दीजिए। तो राजा ने सोचा कि ये तो मेरी प्रतिष्ठा का सवाल है, अगर कुर्ते में बटन नहीं होता तो मैं नगर भ्रमण के लिए ही जा ही नहीं पाता। इसने सही वक्त पे आकर बटन लगा के मेरी प्रतिष्ठा बचा ली और अब ये कुछ ले भी नहीं रहा है, लेकिन मैं तो राजा हूँ, मैं तो इसको कुछ जरूर दूंगा। उसने दर्जी को दस स्वर्ण मुद्रा दान में दे दी।
दर्जी तो हैरान हो गया और मनी मन खुश भी हो गया कि अच्छा हुआ कि मैंने राजा से कुछ नहीं मांगा, अगर मांगता भी तो ज़्यादा से ज़्यादा एक दो रुपए से तो कुछ मांगता ही नहीं। जरा सोचिए, कहाँ तो वो एक रुपया मांग रहा था और कहाँ उसको मिल गई दस सोने की मुद्राएं। इसीलिए भक्तों, भगवान पे विश्वास रखिए, वो हमें जो देंगे वो हमारे लिए अच्छा ही होगा। बस थोड़ा धैर्य रखिए और हमेशा मांगना भी है तो अंत में ये जरूर कहिए नारद जी की तरह कि अगर वो हमारे हित में हो तो ही देना प्रभु, वरना नहीं। तो ये थी आज की कहानी, ये थी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और ऐसी ही कहानियाँ प्राप्त करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण, जय भारत माता, जय हिंद।